नमस्कार, चर्चा में आपका स्वागत है। मैं हूँ विकास सिंह। महिला अपराध से जुड़े मामलों के शीघ्र निस्तारण के लिए प्रदेश सरकार कटिबद्ध है और इसी को लेकर कल प्रदेश सरकार ने 218 फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाने को लेकर कैबिनेट ने अपनी मंजूरी दे दी है। मुख्यमंत्री ने कहा कि महिला से जुड़े अपराधों में दोषियों को शीघ्र और कड़ी कार्रवाई करने के लिए निर्देश दिए गए हैं। साथ ही प्रधानमंत्री ने भी इस बात को दोहराया है कि पुलिस अपना व्यवहार मित्रवत रखे और महिलाओं की सुरक्षा सुनिश्चित करे। हम आज चर्चा करेंगे क्या कुछ नए उपाय किए जा सकते हैं, क्या कुछ किए जा रहे हैं महिला सुरक्षा को लेकर। वहीं उत्तर प्रदेश सरकार की पुलिस ने एक पहल की है कि महिलाओं को रात में ड्रॉपिंग दी जाएगी, क्या कुछ परिणाम उसके आएँगे, इन सब विषयों पर आज हम चर्चा करेंगे। जो चर्चा में हमारे साथ खास मेहमान हैं, हम उनसे आपका परिचय करा देते हैं। हमारे साथ हैं शबनम पांडे जी, भारतीय जनता पार्टी से, सैयद जरीन जी हैं सामाजिक कार्यकर्ता, और राम प्रताप सिंह जी हैं एडवोकेट। आप तीनों लोगों का चर्चा में स्वागत है। सबसे पहले शबनम जी, हम आपके पास आएँगे और जानने की कोशिश करेंगे, कल जैसा कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि महिलाओं से जुड़े मामलों का शीघ्र निस्तारण किया जाना चाहिए। पिछले दिनों जिस तरीके की घटना हुई देश में, पूरा देश विचलित रहा। 218 नए फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाने की कैबिनेट ने अपनी मंजूरी दे दी है, उसका प्रारूप भी तय कर दिया है किस तरीके से होगा। आपको क्या कुछ लगता है कि कितना बड़ा कदम है ये, महिलाओं के से जुड़े जो अपराध हैं उन पे जिस तरीके से पेंडिंग मामले देखे जाते हैं, कहीं ना कहीं उससे अपराधियों के जो हौसले बुलंद होते हैं, दोबारा अपराध करने की प्रवृत्ति आती है, क्या उसमें रोक लगेगी?
देखिए, सबसे पहले तो मैं बहुत स्वागत करती हूँ DD News का कि जो इतने ज्वलंत मुद्दे पे, महिलाओं के मुद्दे पे आज एक चर्चा उन्होंने रखा है। निश्चित तौर पे सरकार सरकार ने भी जो फैसले किए हैं वो स्वागत योग्य है और बधाई के पात्र हैं, क्योंकि जब चुनाव हुआ था तो हमने महिला सुरक्षा के मुद्दे को बहुत अहम समझा था और बहुत संवेदनशीलता पे महिला सुरक्षा देने की बात कही थी। सबसे पहली चीज़ देखिए, ढाई साल होने पे कुछ और भी चीज़ें जो पिछले ढाई साल में सरकार ने करा है सुरक्षा के मुद्दे पे, उसको भी मैं बताना चाहूँगी। और ये जो दो सौ अठारह फास्ट ट्रैक कोर्ट खोल रहे हैं, उसमें धन का जो फंड लगना है उसका भी आवंटन हो चुका है।
जी।
तो ये फास्ट ट्रैक कोर्ट, जनता जरूर सोचती होगी फास्ट ट्रैक कोर्ट पहले भी थी और ये फिर 218 किस लिए, वो जो फास्ट ट्रैक कोर्ट थी वो अन्य रेप के साथ साथ अन्य सभी मुद्दों के लिए फास्ट ट्रैक कोर्ट थी।
हम्म।
ये केवल और केवल महिलाओं पे होने वाले रेप केस और पॉस्को एक्ट जिसमें कि बच्चों पे जो सेक्सुअल असॉल्ट होता है, जो बच्चों को लैंगिक जो उन पे शोषण होता है, पॉस्को एक्ट के तहत देखा जाता है, उसके लिए भी ये फास्ट ट्रैक कोर्ट है ताकि इसमें जल्दी से जल्दी महीने दिन के अंदर इसका फैसला हो जाए।
हम्म। हम्म।
तो देखिए कहीं ना कहीं ये जो सरकार ने संवेदनशीलता दिखाई है ये स्वागत योग्य है। इससे पहले भी सरकार ने हमारे देश में सभी जिलों में, देश के सभी जिलों में वन स्टॉप सेंटर खोलने की बात की गई थी। जब जस्टिस वर्मा कमेटी में सजेशंस गए थे उसके बाद ये बात की गई थी, लेकिन किसी भी प्रदेश में फास्ट वन स्टॉप सेंटर नहीं खुला, पर उत्तर प्रदेश में हर जिले में वन स्टॉप सेंटर खुला है। वन और 181 नंबर हेल्पलाइन महिलाओं का एक्टिवेट करा गया, जिसमें कि रेस्क्यू वैन भी दिया गया और वो रेस, उस रेस्क्यू वैन में महिला पुलिस अधिकारी बैठती है, काउंसलर बैठती है। कोई महिला बहुत पीड़ित है या अचानक उसे जरूरत है मदद की तो रेस्क्यू वैन जाके उसको रेस्क्यू भी कराती है।
हम्म। हम्म।
वन स्टॉप सेंटर में महिलाएं अपना एफआईआर करा सकती हैं, उन्हें थाने जाने की कोई जरूरत नहीं है, हर जिले में है।
हम्म।
इसलिए आपके चैनल के माध्यम से, क्योंकि इस चैनल का विस्तार गांव-गांव तक है, तो ये बताना चाहती हूँ जो महिलाएं थाना थाने जाने से घबराती हैं वो वन स्टॉप सेंटर जाके अपना एफआईआर लिखवा सकती हैं।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल जरीन जी, शबनम जैसी बात बता रही हैं, अगर देखा जाए महिला थाने में जाए या थाने में ना जाए तब भी एफआईआर लॉज हो सकती है, लेकिन हकीकत कहीं कुछ दुखद है।
जी। जी। जी।
जिस तरीके की अगर हमने उन्नाव वाला मामला देखा, जो महिला की एफआईआर लॉज नहीं हुई थी, कोर्ट के द्वारा छप्पन तीन से ही उसका मुकदमा दर्ज हुआ था।
जी।
आपको लगता है मामले, आपराधिक मामले जो महिला से जुड़े हैं, शीघ्र निस्तारण के लिए फास्ट ट्रैक कोर्ट कितनी कारगर होंगी? और साथ साथ जो एक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी कहा कि महिलाओं को सुरक्षा की अनुभूति दिलाए पुलिस, ये एक बड़ी बात है।
जी, जी, हाँ, ये बहुत ये बहुत बड़ी बात है।
थाने जाना थाने ना जाना, पुलिस के चक्कर में जो कुछ झेलना पड़ता है, जो ग्राउंड जीरो पे रियलिटी है, उसे कैसे दूर किया जा सकता है?
देखिए, मैं ये जो आपने बात कही बहुत सत्य, आपने बहुत सच्ची बात कही है कि इस वक्त अगर कोई भी महिला थाने पर जाती है तो वो जो फ्रेंडली माहौल होता है, जो एक जो एक उसको अपनापन पुलिस से मिलना चाहिए, वो चीज़ नहीं मिलने पाती है। तो कहीं ना कहीं औरत, देखिए 80% जो महिलाएं होती हैं वो अपने केस को रजिस्टर करवाती ही नहीं है। 20% जो करवाती है उनको कितना न्याय मिलता है। आप उन्नाव के ही दोनों केस देख सकते हैं कि उनको कितना न्याय मिला है।
हम्म।
अच्छा, जिस तरीके से ये फास्ट ट्रैक कोर्ट है, ये जो कल से स्टार्ट होंगे कि सिर्फ ये शोष महिला शोषण और इसके लिए ही ये फास्ट ट्रैक कोर्ट का इस्तेमाल करा जाएगा।
जी बिल्कुल।
तो मैं एक छोटा सा सुझाव देना चाहती हूँ कि देखिए, जैसे ये उन्नाव के दो केस हुए थे, इसमें क्या था कि महिला अपने उसके लिए जा रही थी, अपनी पैरवी के लिए जा रही थी मुकदमे के, उसी के दौरान ही देखिए पहला वाला भी जो था उसमें भी उसका एक्सीडेंट कराया गया और इसमें इसको जलाकर इसकी तो मर्डर ही हो गया, इसकी हत्या ही हो गई हमारी बहन की।
हम्म। हम्म।
तो मेरा एक छोटा सुझाव है कि जो सारे जो ये फास्ट ट्रैक कोर्ट है इनको हमारे प्रदेश से ट्रांसफ़र करके दूसरे प्रदेश में शिफ्ट कर दिया जाए। तो कहीं ना कहीं इसमें इससे जो महिला है तो वो उसको आ, मतलब सुरक्षित वो महसूस करेगी और इस तरीके की जो गतिविधियाँ आपराधिक गतिविधियाँ जो हो रही हैं जिस तरीके से एक डर का माहौल बनाया जा रहा है कि अगर तुम न्याय मांगोगी अगर तुम इंसाफ मांगोगी किसी भी अपराध के खिलाफ किसी भी शोषण के खिलाफ कोई भी महिला तो तुमको इस तरीके से ख़त्म कर दिया जाएगा। ये आज ही की एक घटना है हरदोई ज़िले की। मैं बताना चाहूँगी कि दो बच्चियाँ थी स्कूल जा रही थी कुछ शोधों ने परेशान करा कंप्लेन करी बुलाया थाने पे बुलाए गए डांटे गए। उसके बाद फिर उन लोगों ने ये धमकी दी कि हम तुमको भी जलाकर मार देंगे तुम्हारे घर को भी पूरा जला देंगे।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं देखिए प्रदेश में ये घटनाएँ बढ़ती ही जा रही हैं। लोगों के अंदर जो डर है वो डर नहीं आने पा रहा है।
जरीन जरीन इससे पहले प्रदेश सरकार ने एक कार्रवाई चालू की थी कि एंटी रोमियो की।
जी। जी। जी।
हाल आज की हमारे पास खबर है कि प्रदेश के कई जिलों में कार्रवाई की गई है, लेकिन जब कार्रवाई ज़्यादा हो जाती है तो कहीं ना कहीं लेके एक समाज का विशेष वर्ग उस पर जो है कह रहे हैं उंगली उठाता है, तो कैसे सामंजस्य कैसे स्थापित किया जाए फिर?
जी। देखिए हाँ ये आप सही कह रहे हैं। जी जी हम्म। देखिए एंटी रोमियो स्क्वाड जो था जब आया था बहुत अच्छा लगा कि हाँ ये आ, मतलब बहुत ही आ, बहुत अच्छा इनिशिएटिव है सरकार की तरफ से।
हम्म। हम्म।
लेकिन आ, इसमें लोगों को असुविधा होने लगी लोगों को इसमें जो है आ, जो उसके मेंबर्स थे वो शोधापन करने लगे थे लोगों को परेशान महिलाओं को करने लगे थे भाई बहन जा रहे हैं परेशान कर रहे हैं और कॉलेजेस में घुसे जा रहे हैं परेशान कर रहे हैं। आ, तो आ, और आज की ये देखिए आज की स्थिति है कि जो है एंटी रोमियो स्क्वाड ये सिर्फ पेपरों में है मुझे नहीं कहीं दिखाई दे रहा है मुझे नहीं पता कि ये जी।
जी जी जरीन, मैं बताना चाहूँगा जो है कह रहे हैं आज भी प्रदेश में कई जनपदों से हमारे पास आई है सूचना आई है, कई कई लोगों को जो है पुलिस ने पूछताछ के लिए बैठाया है, कई लोगों को
जी। अच्छा अच्छा। आई है तो? हाँ और हाँ
देख
ऊपर कार्रवाई की है।
अच्छा नहीं एक
देखिए करीबन
हम आगे आएँगे जरीन आपके पास
कानपुर जी एक चीज
20
फिर से। जी
एक चीज और
लाख से
जी।
कहना चाहूंगी एक चीज जी हम्म।
20 लाख से ज़्यादा शिकायतें दर्ज हुई हैं और
हम्म
एक चीज जैसे मैं एक पुलिस की एक बात कहना चाहूंगी कि आज आ, कल एक कानपुर की एक पुलिस महिला कर्मी ने एक बहुत अच्छा काम करा कि उन्होंने शोधों पर उन्होंने सख्त कार्रवाई करी और घर में घुस करके उनको अरेस्ट करवाया।
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो ये हमारी मैं उनका बहुत ही उनका कमेंडेबल उनका कदम था ये।
बिल्कुल कार्रवाई जब होती है कहीं ना कहीं महिला का आत्मबल भी बढ़ता है, उससे महिला पूरी महिला जाति का बढ़ता है।
मैं बिल्कुल जी आत्मबल आत्मसम्मान बढ़ता है।
राम प्रताप जी, हम आपके पास आएंगे और जानना चाहेंगे फास्ट ट्रैक कोर्ट जो 218 बनाने की बात की जा रही है, कल कैबिनेट ने अपनी मंजूरी दे दी है, कितना जो है न्याय व्यवस्था में इससे क्या कुछ प्रभाव देखेंगे आप प्रदेश के अंदर?
जी जी।
विकास जी, ये जो फास्ट ट्रैक कोर्ट का जो प्रावधान है, ये हमारे देश में 2000 सन वर्ष 2000 में ही इसका प्रावधान हो गया था और ग्यारहवें वित्त आयोग ने करीब सत्रह फास्ट ट्रैक कोर्ट पूरे देश के अंदर बनाए थे।
हम्म। हम्म।
जब लेकिन जब 16 दिसंबर 2012 को जब निर्भया कांड हुआ, उसके बाद में पूरे देश को जिसने झकझोर के रख दिया और पूरे देश में एक ऐसा वातावरण बना कि अरे ये ये देश जो भारतीय संस्कृति के लिए जो ये देश जाना जाता था और जिस तरीके से ये विभत्स जो कांड हो रहे हैं, इसके लिए एक वर्मा कमीशन बना, उसने अपनी सारी रिपोर्ट्स दी और उस रिपोर्ट्स में इतने कड़े प्रावधान किए गए कि जिससे कि जो अपराधी हैं वो उससे बच नहीं पाएँगे।
हम्म। झंझोड़ के रख दिया, बिल्कुल। हम्म।
लेकिन हुआ क्या कि उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट से जजमेंट आने के बाद भी अभी तक जब उसमें हमें लगता है कि अगर निर्भया कांड के दोषियों को पहले ही सजा दी जाती तो शायद ये जो हैदराबाद का कांड हुआ ये ना होता।
हम्म। हम्म।
इससे इसके बाद में उन्नाव का कांड हुआ और दो तीन चार ऐसे जो कांड हुए उससे उत्तर प्रदेश सरकार भी चिंतित हुई और हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो 218 नए फास्ट कोर्ट का जो प्रावधान किया है उसमें से 144 जो फास्ट ट्रैक कोर्ट हैं वो केवल महिलाओं के प्रति जो अपराध होंगे, जो जो रेप के केसेस
हम्म। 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 हम्म।
रेप केसेस
होंगे या उनके साथ जो छेड़खाड़ की जो घटनाएँ होंगी वो उनको सुनेंगी।
हम्म। बिल्कुल।
नहीं, वो
बिल्कुल।
और जो 74 जो
केवल रेप केसेस के लिए हैं।
जी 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 जी।
केसेस हैं, 74 जो फास्ट ट्रैक कोर्ट हैं, वो जो बच्चों के प्रति जो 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 दुर्व्यवहार होता है वो उसको सुनेंगे।
जी। पॉक्सो। जी। पॉक्सो एक्ट से जुड़े मुकदमे। जी।
सबसे बड़ी बात यह कि पहले जो फास्ट ट्रैक कोर्ट का जो प्रावधान था, हमारे इसके पहले भी थे, जैसा कि मेरी बहन ने बताया, उसमें इन मामलों के अतिरिक्त भी अन्य प्रकार के प्रकरण भी वहां पर एक सुने जाते थे।
हम्म। हम्म।
लेकिन अब जो प्रावधान किया गया है, अब इनमें सिर्फ रेप केसेस या जो हमारे जो बच्चों के प्रति जो अपराध होते हैं, सिर्फ ये सब वही सुने जाएंगे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। जिससे जिससे जो पेंडिंग केसें होंगे उनको निस्तारण में बहुत तेजी गति मिलेगी इससे, बिल्कुल।
बिल्कुल निश्चित रूप से।
और अभी हमने कुछ हाल ही में इससे पहले भी कुछ फैसले देखे, जैसे बागपत का एक फैसला आया था, था इसी महिला से जुड़े हुए अपराध में, छः दिन के अंदर उन्होंने न्यायालय ने फैसला दे दिया।
छह दिन के अंदर हाँ।
अपने आप में सराहना करनी चाहिए हमें ऐसी चीज़ में, बिल्कुल ये बहुत अच्छी चीज़ है।
औरैया में चौदह दिन में दे दिया।
शबनम जी हम आपके पास आएंगे और ख़ासतौर से इस बात पे करेंगे कि पुलिस, खासतौर से पुलिस ने जो एक पहल चालू की है महिलाओं के लिए कि रात को दस बजे से लेकर सुबह छः बजे तक महिलाओं अगर घर से बाहर है तो उसको घर तक पहुंचाने की जिम्मेदारी अब आपकी पुलिस उठाएगी। आप 112 पे कॉल करें और अपने लिए जो है कहें मदद मांग सकते हैं उनकी।
निश्चित तौर पे विकास जी देखिए, वैसे तो ये एक नियम भी है कि जो भी संस्था अपने इधर महिलाओं को रात की ड्यूटी देते हैं उनको कन्वेंस प्रोवाइड करने का एक नियम भी है। और ज़्यादातर संस्थान अपने जो कर्मचारी होती हैं या अधिकारी होते हैं उनको वो अपने घर, उनके घर तक पहुंचाते हैं। लेकिन बहुत से ऐसे छोटे-मोटे भी संस्थान हैं जहां करती हैं और उनके पास इतने कन्वेंस की सुविधा नहीं है या कोई अपना सेल्फ बिजनेस कर रही हैं, तो उन महिलाओं को अगर घर पहुंचने में या किसी तरह की मुश्किल होती है रात के 10 बजे से सुबह 6 बजे तक, तो पीवीआर वैन 112 पे वो डायल करेंगी तो पीवीआर वैन आएगी और उस वैन में दो महिला अधिकारी या कर्मचारी पुलिस की बैठी होंगी और एक ड्राइवर होगा, एक पुलिस का उनका और साथी होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इससे महिलाओं को ये भी डर नहीं रहेगा कि हम पुरुषों के बीच बैठे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं ये कहने में मुझे कहीं गुरेज नहीं है कि पुलिस को की बात सुनते ही लोगों के मन में मित्र पुलिस की भावना अभी नहीं आई है,
हम्म।
नहीं
क्योंकि पुलिस थोड़ी असंवेदनशील होकर अपने का, कार्यशैली को दिखाती आई है, तो वो समय आने में थोड़ा समय लगेगा। तो इसलिए महिला पुलिस को भी रखा जाएगा और उन महिला पुलिस, उन जो एक पुरुष भी बैठा होगा, इन सबको प्रशिक्षण देने की बात भी की जा रही है।
हम्म।
इनको प्रशिक्षित किया जाएगा कि किस तरीके से आप महिलाओं को मदद करेंगे रात के समय में जो महिलाएं आपकी मदद मांगती हैं।
हम्म।
तो निश्चित तौर पे देखिए, सरकार ने इतने बड़े-बड़े कदम उठाए इन ढाई सालों में, अगर इसे 25 साल पहले उठा लिया जाता तो आज जो भारत में हर कोने में इस तरह की बातें सुनने में आ रही है ये नहीं आता। कहीं ना कहीं शिथिलता बरती गई थी, लेकिन आज भी अगर सरकार इतनी बड़ी पहल उठा रही है तो समाज में भी हमें इस विक्षिप्त मानसिकता वाले लोगों को दरकिनार करना पड़ेगा और चुप्पी तोड़कर सारी बातें घर के बाहर भी निकालनी होगी अगर घर में कोई ऐसा है।
हम्म। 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 बिल्कुल।
और देखिए, महिलाओं को भी मैं ये कहना चाहती हूँ, अभी कुछ देर पहले चर्चा में मैं बता रही थी, देखिए नदी जो बहती है वो पत्थर को काट देती है, पहाड़ को काट के अपना रास्ता बनाती है। बहुत नाजुक सी होती है नदी, लेकिन पहाड़ जैसे मजबूत को काट सकती है। तो महिलाएं नाजुक हैं जरूर, लेकिन अपना रास्ता अगर इरादा मजबूत हो तो बना सकती हैं, उन लड़कों से लड़ सकती हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल, हमारे हमारा वो देश है जो नारी सम्मान नारी पूजा होती है यहाँ पे।
सही बात है।
जरीन जी, जब एक महिला घर से बाहर निकलती है, आप सामाजिक कार्यकर्ता हैं, ढेर सारी महिलाओं के साथ काम करती हैं, उनकी लड़ाई लड़ती हैं, जब महिला घर से निकलती है तो क्या कुछ सोचती है समाज में बाहर, कितनी सुरक्षा का माहौल वो देखती है, चाहती है, और इन जैसे कदम, जैसे कि सरकार इस समय ढेर सारे जो कदम उठा रही है, उससे क्या कुछ उसकी सोच में बदलाव आने की उम्मीद लगती है आपको?
जी। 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 देखिए, जैसे ये अभी नया जो ये आया है पीआरवी, पुलिस रिस्पांस व्हीकल, तो ये बहुत ही आ, मतलब प्रशंसनीय योग्य ये आ, ये ये कदम उठाया गया है कि कोई भी महिला 112 अगर आपातकालीन नंबर डायल करे 10 बजे से लेकर सुबह 6 बजे तक ये सुविधा आपको मिलेगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहती हूँ।
हम्म। हम्म।
और इसमें आ, मतलब आप कहीं पर भी हैं, अगर आपको लग रहा है कि आप सेफ नहीं हैं और आपको अपने घर पे जाने में कोई प्रॉब्लम हो रही है, आप कहीं पे भी जाना चाह रही हैं और आपको कहीं पे भी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है, तो आप 112 जो है आपातकालीन नंबर मिलाएंगे तो आपको एस, पूरा एक एस्कॉर्ट आपको वहाँ पे लेने आएगा, जिसमें दो पुलिसकर्मी होंगे, दो महिला कर्मी होंगे जो बाकायदा ट्रेंड होंगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये अपने आप में एक बहुत ही ये अप्रिशिएटेबल कदम है पुलिस का और मैं बहुत ही thanks कहना चाहती हूँ।
हम्म। हम्म।
और मुझे पूरी उम्मीद है कि इंशाअल्लाह अब जो है वो काफ़ी अपराध जो है रुकेंगे।
हम्म।
लेकिन मैं एक चीज़ और कहना चाहती हूँ, मैं एक, एक सुझाव आप लोगों को देना चाहती हूँ।
हम्म।
जैसे 1090 है, 181 है, 112 है, तो इतने तरह के जो ये आपातकालीन जो नंबर्स हैं, तो क्यों ना इनको एक कर दिया जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये क्योंकि देखिए जब हम मुश्किल में होते हैं, दिक्कत में होते हैं, तो हमें याद नहीं होता हम कौन सा नंबर डायल करें।
हम्म।
तो अलग-अलग तरह के नंबरों को डायल करने से देखिए महिला को कोई भी सुविधा अगर चाहिए वो एक नंबर डायल करे।
हम्म।
तो मेरा एक ये सुझाव है कि एक इन सब को एक कर दिया जाए।
हम्म।
जैसे अमेरिका में भी देखिए एक नंबर रखा गया है कि आप उसको डायल करेंगे तो आपको हर तरह की जो आपको आपको पुलिस से सुविधा, जो भी सुविधा आपको सरकार से चाहिए होगी वो आपको उसी वक्त मुहैया कराई जाएगी।
हम्म। जी।
तो मेरा भी एक सुझाव है कि सारी जी
बिल्कुल, बिल्कुल आपका सुझाव है ये। जो शबनम जी कुछ कह रहे हैं, फिर
मैं इस, इस पर हाँ
जी हाँ
हम राम प्रताप के पास आएंगे।
इस पर ये बोलना चाहती हूँ कि
जी
हाँ।
अगर आप 112 नंबर पे फोन करेंगी तो 112 नंबर आपको उस नंबर से कनेक्ट कर देगी।
हम्म।
1090 का 1090 टेलीफोनिक जो कंप्लेंट्स होते हैं उसके
हम्म
हम्म हम्म
लिए होता है कि अगर किसी ने आप किसी को हम फ़ोन फ़ोन से कोई हमें
लेकिन जी। हम्म।
हम्म बिल्कुल।
परेशान कर रहा है या कोई छोटी मोटी
और एक चीज
जी।
छेड़छाड़ है तो
एक चीज और कहना चाहूँगी।
बिल्कुल।
112 सीधे कनेक्ट कर देगा। एंबुलेंस चाहिए तो भी आप 112 में करेंगे तो वो एंबुलेंस को, फायर ब्रिगेड चाहिए 112 में करेंगे तो 112 यूनिवर्सल नंबर की तरह है हमारे इधर, तो इसलिए
हम्म हम्म बिल्कुल। जी बिल्कुल, ये नंबर
एक एक
परेशान होने की बात
जी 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 जरीन
एक
नहीं है।
जी जल्दी आइए बोलिएगा।
एक एक शुरू एक शुरुआत देखिए हम सबको मिल मिलकर करनी है कि बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ और अपने बेटों को समझाओ।
हम्म हम्म बिल्कुल।
ये नारा जब हम लोग ले आएँगे तो आ, हमें मुझे पूरी उम्मीद है कि महिला हर तरह हर हाल में हमारे देश में सुरक्षित रहेगी।
हम्म हम्म
जरीन जी,
बिल्कुल बिल्कुल
जी
हमारी
राम बिल, जी बिल्कुल।
जी
सरकार लंबे समय तक रही तो ये एक हो जाएगा।
बिल्कुल राम प्रताप जी हम आपसे सवाल लेंगे।
जी हाँ।
अब राम प्रताप जी हम फास्ट ट्रैक कोर्ट का थोड़ा सा इधर हाल ही के तीन वर्षों का आपको रिकॉर्ड बता देते हैं। 2017 में जो पास्को के मामले हैं इनमें जो है लगभग जो है एक हज़ार चार चार सौ अट्ठावन मामलों का निस्तारण किया गया, सजा दी गई। 2018 में 1640 और 2019 में लगभग बाईस सौ चौवन। और अगर जिनमें उम्र कैद की सजा दी गई है उन आंकड़ों को भी आपको बताते हैं। 2017 में 29 मामले, 18 में उनसठ मामले और अब तक नवंबर तक 110 मामलों में उम्र कैद की सजा दी गई है पॉक्सो में।
जी।
तो आपको लगता है अब जो है इससे एक बहुत उम्मीद जागी है और आने वाले समय में जितने ही अपराधी हैं जो महिलाओं के साथ अपराध करते हैं इनको सख्त से सख्त सजा और समय पे मिलेगी।
निश्चित रूप से विकास जी, देखिए मैं पॉक्सो एक्ट के बारे में आपको बता दूँ, उसमें अभी एक और प्रावधान ऑनरेबल हाईकोर्ट ने किया है कि पॉक्सो में अगर उसकी बेल निचली अदालत से खारिज हो जाती है या उसको बेल अगर कोई एक्यूज्ड बेल एप्लीकेशन पर मूव करता है तो सबसे पहले जो जिसके साथ में अन्याय हुआ उसको नोटिस दी जाएगी।
हम्म हम्म हम्म
जब तक उसकी बात नहीं सुन ली जाएगी तब तक उसकी बेल की एप्लीकेशन पर सुनवाई नहीं होगी।
हम्म
दूसरी बात मैं आपको बता दूँ कि इसमें बयालीस हजार केसेस जो हैं वो बच्चों के मामलों में जो हैं वो लंबित हैं और पच्चीस हजार जो मामले हैं वो महिलाओं के
हम्म हम्म हम्म
महिला
बलात्कार वाले अभी तक लंबित हैं।
हम्म हम्म
ये फास्ट ट्रैक कोर्ट में अभी एक प्रावधान होने, ये भी एक होने जा रहा है कि अब डेट पर डेट नहीं होगी।
हम्म
अगर लगता है अगर कोई एक विटनेस आता है तो उसका स्टेटमेंट रिकॉर्ड किया जाएगा, उसके बाद में उसको आने जाने के लिए भी उसका प्रावधान होगा कि अगर उसको अगर कोई अगर उसको कोई थ्रेट करता है तो उसकी उसके लिए भी उसकी एक पुलिस की जिम्मेदारी होगी, कोर्ट उस पर एक डायरेक्शन देगी कि उसके साथ भी किसी भी तरीके का कोई उसके साथ कोई अन्यथा कुछ ना हो सके।
हम्म
अत्याचार नहीं हो।
बिल्कुल।
दूसरी बात मैं आपको बता दूँ कि फास्ट ट्रैक कोर्ट में एक टाइम अब निश्चित हो जाएगा कि ये ये जो ये जो ट्रायल है इतने दिनों से इतने दिन में इसको कंक्लूड कर दिया जाएगा।
हम्म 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 हम्म
अब एक मैं जरा एक इसके एक पेज की भी मैं आपको बता दूँ, देखिए जैसे कि जस्टिस डिले is justice denied, अगर अब उसको देरी होती है तो इसका मतलब है कि उसको अगर अगर आज कोई अपराध हुआ और उसको आप उसको 20 साल के बाद में अगर उसमें एक निर्णय आता है तो ये जो है न्याय की श्रेणी में नहीं आता है।
हम्म बिल्कुल।
लेकिन एक इसका, चूंकि मैं अधिवक्ता हूं इसके नाते मैं एक चीज और कहूंगा कि जस्टिस हरी is justice worried.
हम्म
देखिए इसमें एक चीज और भी देखने की चीज है।
हम्म हम्म
देखिए हमारा आ, हमारा संविधान भी कहता है, हमारा कोर्ट भी कहता है और हमारे देश की न्याय प्रणाली भी कहती है कि भाई देखिए ऐसा है कि अगर अपराधी है, दोषी है तो उसको निश्चित रूप से सजा मिलनी चाहिए, लेकिन अगर कोई निर्दोष है तो उसके साथ में भी न्याय होना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल हमारी न्याय व्यवस्था ऐसी है और लेकिन इसमें बहुत ज़रूरी है जन भावनाओं को, महिलाओं हमारी आधी आबादी का जो है कैसे सुरक्षित रहे उसके लिए जो है कह रहे हैं बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है।
फास्ट हाँ फास्ट ट्रैक कोर्ट में जरा थोड़ा सा ये भी चिंता का, का विषय है। हाँ जी जी बिल्कुल, हाँ।
शबनम जी, अंत में आप, आपसे जो है कह रहे हैं हम जानना चाहते हैं कि जिस तरीके से पुलिस के द्वारा कदम उठाए जा रहे हैं, अब आपको लगता है महिलाएँ घर से बाहर जब निकलेंगी तो सुरक्षा का भाव उनके अंदर रहेगा? आमतौर पे देखा गया है लखनऊ तो शहरी इलाका है, जो ग्रामीण अंचलों की बात करें, लोग आमतौर पे अपने घर की महिलाओं को रात के टाइम पे घर से भेजना बंद कर देते हैं कि जल्दी अंधेरा होने से पहले घर पहुंच जाएं। और दिन में भी अगर महिला निकलती है, अकेली निकलती है, तो कहीं ना कहीं एक डर का भाव रहता है कि हमारी बेटी, हमारी बहन है, हमारी माँ है, पहुंचे घर तक। तो आपको लगता है इसके लिए एक सामाजिक बदलाव के लिए क्या कुछ और जरूरत है?
देखिए जहाँ तक देखा जाए तो अगर कुछ इलाकों में निश्चित तौर पे महिलाएं रात में नहीं निकलती हैं, पर अगर शहर शहर में देखा जाए या जिस जो आम शहर हैं उसमें देखिए नौ बजे जब हम लोग लौटते हैं घर डिबेट करके तो अक्सर देखते हैं लड़कियां कोचिंग से जाती आती रहती हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऐसा भी डर का माहौल नहीं है, असुरक्षा का ऐसा भी माहौल नहीं है, लेकिन हाँ, जब ऐसी बड़ी घटनाएं घटती हैं तो निश्चित तौर पे सभी माओ को, सभी बहनों को, परिवार के लोगों को चिंता होती है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
सरकार जो कदम उठा रही है बहुत अच्छे, लेकिन का
लखनऊ में इसके लिए कई इंतजाम किए गए हैं। कल ही जो बैठक हुई थी उसमें जो है कह रहे हैं हंड्रेड पिंक बूथ बनाए गए हैं जिन पे महिलाएं तैनात रहेंगी, स्कूटी के साथ तैनात रहेंगी।
पिंक बूथ बना बनाने का हाँ।
तो आपको लगता है अब थोड़ा सा जो है कह रहे हैं ये लखनऊ जैसे शहर में है, लेकिन छोटे जगहों पर जो इंटीरियर इलाके हैं वहां भी उसकी करने की जरूरत है।
निश्चित तौर पे ये निश्चित तौर पे। और एक चीज और मैं कहना चाहूंगी, देखिए विधायिका योजनाएं बनाती हैं और कार्यपालिका का काम है धरातल पर उतारना उसको और अच्छी तरीके से।
हम्म।
जो सिस्टम हमारा जो इतने लंबे अरसे से बिगड़ा था, कार्यपालिका को भी बहुत संवेदनशील होना होगा कि चाहे वो पुलिसिंग हो और फिर न्यायपालिका में भी जिस तरीके से अपील पे अपील करते जाइए, रिव्यू पिटीशन दीजिए, मर्सी पिटीशन दीजिए, अगर जजमेंट हो भी जाता है लेकिन पनिशमेंट होने में अगर लंबे अंतराल हो जाता है तो वो जजमेंट का कोई मायना नहीं रह जाता है।
हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है मैं सरकार में होते हुए भी सरकार की तरफ से ये जरूर सरकार से गुजारिश करूंगी।
बिल्कुल इस बात पे जो है कह रहे हैं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और प्रधानमंत्री ने जिस तरीके से जो है केंद्र सरकार के द्वारा सीआरपीसी और आईपीसी में बदलाव की बात कही जा रही है, आपको लगता है अब हम जरीन के पास आएंगे, जरीन जो है कह रहे हैं किस तरीके से देखती हैं, कितनी समय की ये जरूरत है कि सीआरपीसी और आईपीसी में बदलाव किया जाए, क्योंकि महिलाओं से जुड़े जो अपराध हैं उन अपराधियों को सख्त से सख्त सजा मिले।
हाँ, इतने संवेदनशील हैं जी, और उन्होंने व्यूज भी मांगी है सबसे।
और जरीन एक सवाल इसमें से और जोड़ देना चाहता हूं कि महिलाओं के साथ अगर सड़क पे कोई छेड़छाड़ हो रही है तो लोगों को, आम लोगों को भी जागना होगा, उनको भी एक प्रवृत्ति करनी होगी, टोकना होगा, उसको बचाव करना होगा।
जी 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 जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। देखिए इसमें जो है आम जन, आम जो हमारी जनता उसको जागरूक होना बहुत ज़रूरी, महिलाओं की जागरूकता बेहद ज़रूरी है।
मैं निकल गई।
और जिस तरीके से जो भी ये जो नई दो सुविधाएं आई हैं और और भी नई सुविधाएं महिलाओं के लिए लागू होने जा रही हैं, तो इसका शहर के अंदर तो ही इसका हो, लेकिन जो हमारा गाँव है, देखिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत जो हमारी, जो सबसे ज़्यादा केसेस निकल कर कर आते हैं, जो सबसे ज़्यादा रजिस्टर होते हैं केस महिला अपराध के मामले में, वो ये गाँव के इलाकों से, ग्रामीण क्षेत्रों से आ रहे हैं। तो ये सारी सुविधाएँ हमें ग्रामीण इलाकों में ज़्यादा पहुंचानी चाहिए। तो हमारा जो एक इनिशिएटिव है कि हम ये सारी सुविधाएँ, देखिए शहर की लड़की में और गांव की जो एक, एक लड़की होती है उसमें बहुत फ़र्क होता है।
हम्म। हम्म।
तो वो और जो अपराध की भी अगर आप पूरी कैटेगरी उठाएं तो शहर में कम होते हैं जिस, जिससे और ज़्यादा जो होते हैं वो ग्रामीण क्षेत्रों में होते हैं।
हम्म।
तो हमें ये सुविधाएं हैं वो ग्रामीण इलाकों में ज़्यादा पहुंचाने की कोशिश करनी चाहिए।
हम्म। जरीन, जिस एक सवाल मैंने आपसे और किया था उस पर आपका उत्तर लेना चाहूँगा कि समाज में लड़की जब घर के बाहर निकलती है, महिला जब घर के बाहर निकलती है, कहीं ना कहीं होता है एक डायरेक्टली जो है कह रहे हैं छेड़छाड़ होती है और जिसकी आपराधिक मामला होता है, लेकिन कहीं ना कहीं जो बातों से, कटाक्षों से, नज़रों से जो होता है, क्या उसमें आम लोगों को पहल करनी होगी?
जी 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 हम्म। जी जी हाँ।
ये समाज इसमें जब तक खड़ा नहीं होगा तब तक सही नहीं हो सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छा। देखिए देखिए ये आपने बहुत अच्छा सवाल उठाया है। देखिए जो है अपराध की शुरुआत ही यहाँ से होती है, अगर हम वहीं पर ही रोक दें और जो जो जागरूक जनता है वो देख रही है कि हमारे आसपास, हमारे अगल बगल कोई भी हमारी बहन बेटी के साथ अगर ज़रा सी भी हूटिंग कर रहा है, ज़रा सी भी छेड़खानी कर रहा है, तो तुरंत आप उसका ऑब्जेक्ट करें, तुरंत आप उसका विरोध करें।
हम्म। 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 हम्म।
उससे जो अपराध, जो इतने संगीन अपराध अभी हाल फिलहाल हमारे प्रदेश में जो घटे हैं, जो हाल फिलहाल जो हमारे जो हमारी बेटियां जो जलाई गई हैं, जो इस दुनिया में नहीं है, तो ये शुरुआत देखिए हूटिंग से ही होती है।
हम्म। हम्म।
तो हमें इसकी जड़ को पकड़ना है और पूरे समाज को जागरूक होकर, एकजुट होकर के इसका विरोध करना है, तभी इस तरीके के जो अपराधी और राक्षसी प्रवृत्ति के जो पुरुष हैं वो वो सुधरेंगे और उनके दिल में डर पैदा होगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये हम ही को ये कदम उठाना है।
हम्म। रा, राम प्रताप जी, हम आपसे सवाल लेंगे कि सीआरपीसी और आईपीसी में जो बदलाव की बात कही है हमारे प्रधानमंत्री जी ने, हमारे गृह मंत्री जी ने, उसके लिए सुझाव मांगे हैं उन्होंने। आपको लगता है कितना ज़रूरी है ये? एक समय अंग्रेजों के ज़माने के ढेर सारे बने कानून आज भी लागू हैं और उनमें खासतौर से महिलाओं से जुड़े अगर कानूनों में कुछ संशोधन होगा तो क्या कुछ नया बदलाव आएगा?
निश्चित रूप से अपराधियों में एक भय का माहौल आएगा कि भाई हमारे देश का जो कानून है अब और सख्त हो गया है, और मुझे लगता है कि इसमें बदलाव होना भी चाहिए।
हम्म। हम्म।
सीआरपीसी और आईपीसी में बदलाव के लिए सरकार भी कटिबद्ध है और न्यायालय भी इसमें बहुत चिंतित हैं और अपने जो वो अपने जजमेंट जो अपने वो जजमेंट देते हैं या जो भी वो आदेश पारित करते हैं उसमें भी आप देखिए विकास जी, उसमें भी आपको उसकी झलक मिलेगी कि वो इस तरीके की जो न्यायालय है उसने भी अब ये बीड़ा उठाया कि इस तरीके जो जघन्य अपराध हैं उनको जल्दी से जल्दी उनमें न्याय किया जाए और उनका ट्रायल जो है कंक्लूड करने के लिए एक साल छः महीने या इस तरीके से उतने एक मतलब एक समय सीमा हाँ बिल्कुल वो निर्धारित की जा रही है और इसके परिणाम आपके सामने आएंगे, बहुत जल्दी परिणाम आएंगे इसके।
हम्म हम्म। एक समय सीमा निश्चित होनी चाहिए। हाँ। हम्म हम्म।
आ, लेकिन मैं फिर एक बार ही कहूंगा कि जो भी जो चीज है,
आप राम प्रताप कोर्ट में देखते हैं, पुलिस में व्यवहार में बदलाव की बात कही जा रही है।
जी जी।
जो कोर्ट में महिलाओं से जुड़े जो मामले होते हैं उनकी जो कार्रवाई होती है, प्रोसीडिंग होती है, उसमें कुछ बदलाव की ज़रूरत है कि महिला को कोर्ट जाते हुए भी झिझक हिचक न रह जाए, एक ऐसे माहौल में जाए वो अपनी समस्या, अपनी चीज़ें जो उसके साथ वाकया हुआ है वो बताए। क्या वहाँ भी कोई बदलाव आप लगता है कि कोई ज़रूरत है वहाँ पे?
नहीं बदलाव क्या, मैं तो आपको बता रहा हूं कि निर्भया केस के बाद में जस्टिस वर्मा कमेटी ने जो प्रावधान बनाए उसमें अब मैं तो बता रहा हूं कि उस तरीके, जिस तरीके से उन्होंने प्रावधान बनाए हैं उससे और उसके बाद में जो अब ये जो दो और इस देश के अंदर जो जघन्य जो जो घटनाएं हुई हैं इसके बाद में निश्चित रूप से आपको बदलाव नजर आएगा।
हम्म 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 हम्म
और मैं तो ये आपको पहले से बता रहा हूं कि निश्चित रूप से इस अपराधों में कमी आएगी।
हम्म
लेकिन फिर मैं एक बात, चूंकि मैं अधिवक्ता हूं इस नाते मैं एक बार और कहना चाहूंगा कि जो फास्ट ट्रैक कोर्ट है उनमें भी जल्दबाजी ना हो, भाई जल्दबाजी नहीं होनी चाहिए।
हम्म बिल्कुल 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 चीज़ों पे जल्दबाजी ना हो और बिल्कुल अपराधियों को न्याय मिले।
हाँ बिल्कुल।
जरीन, आपसे अंत में सवाल लेना चाहेंगे कि आप महिलाओं को क्या कुछ कहना चाहेंगे, हमारी जो बहनें हैं, हमारी माएँ हैं, कि क्या कुछ उनके अंदर दृढ़ इच्छा शक्ति होनी चाहिए अपराध से लड़ने की, अपराधियों से लड़ने की?
देखिए, सबसे पहले तो जागरूक होइए। सरकार ने बहुत सारी योजनाएं बना के रखी हैं, हम लोग लगातार आपको बता रहे हैं, हमें खुद समझदारी से काम लेना है, जागरूक होकर के रहना है। जो हमारे आसपास जो भी सुरक्षित, जो भी सुरक्षा की भी जो भी चीज़ें हमको मुहैया करी जाती हैं, वो हमें उनका इस्तेमाल करना है और डरना बिल्कुल नहीं। पुलिस आपके सहयोग के सहयोग के लिए है, तो इसमें कोई डरना नहीं। अगर आपको कहीं से भी लग रहा है कि आपको कहीं पे भी असुरक्षा का एहसास हो रहा है, चाहे वो परिवार की तरफ से आपको लग रहा हो या अगल-बगल आपको अड़ोस-पड़ोस में लग रहा हो या अगर घर से बाहर निकलने में जहाँ पर आप काम कर रही हैं कार्यस्थल में लग रहा हो, तो आप उसका विरोध बिल्कुल कर सकती हैं।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल बिल्कुल जो है कह रहे हैं आप आवाज़ उठाएं अपनी, हम महिलाओं से यही उम्मीद करते हैं, अपनी आधी आबादी हमारी और देश के विकास में उनकी बड़ी एक भागीदारी है, भूमिका है।
बिल्कुल। जी।
आज के प्रोग्राम में हमारे पास समय इतना ही था, आप सब लोगों ने भाग लिया, उसके लिए आपका आभार। तो बिल्कुल इसी उम्मीद के साथ कि आने वाले समय में महिला सुरक्षा को लेकर जो कदम उठाए जा रहे हैं उनसे एक नया क्रांतिकारी परिवर्तन आएगा और हमारे देश में जो महिलाएं नए भारत की जो संकल्पना की गई है उसमें बढ़ चढ़कर उनके उनकी हिस्सेदारी और ज़्यादा होगी। आज के कार्यक्रम में बस इतना ही, नमस्कार।